बूर्णिंग क्लास फ़र्ष्ट, अवर्य चिल्जरन, इस यूर मायक क्लास, एंड यूर टुदेश्ट टॉपिक इस लेसर एंड स्मालर, बेटर नाश्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था, इस साइन के बारे में, जिधर ये देखे, जिधर ये माउथ ओपिन होता है, उधर कौन सा नंबर होता है, ग्रेटर नंबर होता है, बड़ा नंबर होता है, उधर कौन सा नंबर होता है, ग्रेटर नंबर होता है, और जिधर माउथ क्लोज होता है, उधर स्मालर होता है, बेटाँ उधर छोटा नंबर होता है, ठीक है, आज हम आपको स्मालर और एक तरह greater number ऐसे ही मैंने इसमें भी कुछ numbers आपके classwork में लिखे हुए है आप carefully देखेंगे कि किधर मैं कौन सा sign लगा रही हूँ आप देखिए मैंने यहां पे 24, 24 and 32, 32 number यहां पे लिखा हुआ है तो इसमें 24 greater है या 32 greater है इसमें दोनों में कौन सा number बड़ा है और कौन सा number छोटा है इस वीडियो में आपको smaller सो करना है कि कौन सा number इसमें smaller है ठीक है तो आईए देखते हैं बिटा 24 बड़ा है या 32 बड़ा है इसमें 2 10s, 4 1s are 24 है और इसमें 3 10s, 2 1s are 32 है तो इसमें से greater कौन सा हुगा 32 हुगा ना और smaller कौन सा हुगा 24 हुगा तो हम इसमें ऐसे लगाएंगे sign ठीक है हमेशा ये वाला जो रहता है जिस mouth close रहता है बेटा वो smaller सो करता है ठीक है नेश्ट आपका क्या है 39 and 49 आप इसमें आपका 39 बड़ा है कि 49 बड़ा है आपको पता ही है बेटा कि 39 पहले आता ह है और 49 जो नंबर होता है वो बाद में आता है पहले आप अगर 39 फिर 40 फिर 41 42 and 43 आएगा आपका तो इसमें कौन सा हुगा इसमें 39 हुगा ना तो इसमें sign हम इस तरह से लगाएंगे हमेशा आपको बस यही ध्याद देना है बेटा कि जो नंबर बड़ा होता है उधर माउट इसका open होता है जो नंबर छोटा होता है स्मॉलर होता है उधर माउट क्या होता है ? close होता है, list आपका क्या है बिटा, 52 and 63, तो 52 पहले नंबर आता है या फिर 63 नंबर आता है, आप चाहें तो counting भी कर लीजिए, 51, 52, 53, 52 आपका आ गया है न, फिर आपका आएगा 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62 and 63, तो पहले क्यों सा आया है बिटा, पहले आपका 52 आया है, और बाद में क्या आया है, 63, तो इसमें से lesser कौन सा हुआ और greater कौन सा हुआ, इसमें lesser हुआ, इसमें smaller कौन सा बिटा आपका, 52, ओके, next आपका क्या है, 56 and 92, इसमें 5 tenths, 6 ones are 56, और इसमें है 9 tenths, 6, two ones are 92, तो इसमें 56 है और ये 92 है, आप को पता ही चल गया होगा, कि कौन सा बढ़ा है, इसमें 92 बढ़ा है और हमें smaller so करना है, तो हम कौन सा इसमें कैसे करेंगे बेटा, ये sample लगाएंगे इसमें, चीक है, next आपका क्या है, 12 and 20, ये तो सबसे easy number है, कि पहले 10 आया कि पहले 12 आया, 10, 11 और 12, तो पहले क्या आता है बटा, पहले 10 आता है, तो हम इसमें ये symbol लगाएंगे, और ये जो close वाला है, माउथ हमेशा बड़े number की तरफ open होता है, आप ये ध्यान रखिएगा, और smaller की तरफ, माउथ जो होता है, वो close होता है, ओके, आईए आपका homework देखते हैं, homework में भी मैंने जैसे आपको समझाया, वैसे ही मैंने आपको homework दिया है, put this sign up, greater and lesser, greater and smaller, यहाँ 51 लिखा है मैंने और 36, आपको दोनों में compare reason करके देखना है कि कौन सा इसमें lesser है, कौन सा smaller है, next आपका है 92 and 26, आप इन दोनों में भी compare reason करेंगे और देखेंगे कि इसमें smaller कौन सा है, next आपका है 33 and 21, आपको इसमें भी क्या करना है, compare reason करके देखना है कि कौन सा number आपका greater है, कौन सा smaller है, next आपक 50 and 29 आपको इसमें भी देखना है बेटा कि कौन सा इसमें smaller है और कौन सा greater है नेश्ट नमबर 5 पे आपका आता है 30 and 34 ये तो very easy है पहले 30 आता है और उसके बाद क्या आता है 34 तो आपको किस तरह से sign लगाया है अभी मैंने आपको classwork में बता दिया है आप वैसे ही अपने homework में पूरे 5 में आप अपना homework complete करके लए आएंगे आप उपर homework डालेंगे और लिखेंगे की put the sign of greater and lesser फिर आपको ये पूरा complete करना है और ऐसे ही आपको classwork में मिलिखना है अपनी classwork की copy में और homework जो लिखना है उसको आपको homework की copy में लिखना है आप अलग-अलग जो आपने notebook बनाई है आप अपने classwork की notebook में आप अपना classwork लिखेंगे और अपने homework की notebook पे आप अपना homework लिखेंगे, okay 5 मैंने आपको classwork में दिया है आप इसे classwork में complete कर लीजिएगा और 5 मैंने आपको homework में दिया है ओके children I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा में इतने हैं next वीडियो में Thank you